हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक तो और फेवरेट यूटूब चैनल हम कर रहे हैं क्लास 10th मैथ, NCRT बुक जिसका फर्स्ट चैप्टर हम कम्प्लीट कर चुके हैं किसी बच्चे का रह रहा है ये कोई डाउट है तो प्लेलिस्ट में क्लास 10th मैथेमेटिक्स नाम से प्लेलिस्ट बना रखिया है वहाँ से अपना डाउट सोल कर रखते हो आज हम करेंगे क्यूस्टन नमबर सैकिंड जो बिलों करता है अक्सरसाइज 2.2, चैप्टर स्टू, परनमियल इससे प्रिवेस वीडियो में हमने 2.2 अक्सरसाइज का फर्स्ट क्यूस्टन कम्प्लीट किया था आज हम इसका सैकेंड क्यूस्टन स्टार्ट कर रहे हैं सैकेंड क्यूस्टन में क्या दिया गया है हमें एक क्वाद्राटिक पोलनमियल हमें quadratic polynomial find करना है Each with the given number as the sum and product of its zero respectively इसका मतलब क्या है हमें quadratic polynomial find out करना है और जो अमारे पास number दिये गए है पहला तो number अमारा क्या है number as the sum तो ये पहला तो हमारा number of zeros का जो sum होता हो है और दूसरा number है वो क्या है product of zero हमें एक polynomial find out करना है जिसमें क्या है अमारे पास sum of zeros दे रखा है and product of zero दे रखा है तो हमें पहले तो एक standard equation होती है polynomial की वो बताते हैं उससे हमारा पूरा solution easy हो जाए क्या होती है polynomial कोई px ले लिया किसमें लिया इसमें variable के x तो x square minus इधर क्या आता है sum of zeros into में x plus product of zeros ये अमारे पास एक standard equation होती है sum of zeros फिर उसके बाद क्या होगा product of zeros क्लियर होगे है यापर अब हम इससे आगे next में चलते हैं इसमें value put करनी है बैस और कुछ नहीं करना है अमारे पास क्या दे रखा है इसमें सिरफ पहले value put करनी है पहला हमारे पास sum of zeros है और दूसरा हमारे पास product of zeros है तो पहले पार्ट में sum of zeros क्या दे रखा है sum of zeros 1 by 4 दे रखा है और product of zeros क्या दे रखा है माइनस 1 दे रखा है तो sum of 0, 1 by 4 और product of 0, माइनस 1 दे रखा है तो जो equation है उसमें हमें value put करनी है PX equal to X square minus यह जरूर ही नहीं है आप इधर X square ही लेकि चलो X square variable Y भी ले सकते है variable T भी ले सकते है कुछ भी ले सकते है माइनस sum of 0 कितना है 1 by 4 उसके बाद क्या है X plus product of 0 क्या है माइनर को किलियर हो गया अब हमारे पास यह यहाँ पर fraction में है पोलिनोमियल इनको change करने की कोजिस करेंगे fraction में नहीं होना चाहिए तो हम 4 को क्या करेंगे 4 का LTM ले लेंगे तो 4 LTM लेंगे तो यह क्या हो जाएगा 4 X के र माइनस X और यहाँ पर माइनस 4 होगे अबने इसको 4 से मल्टिप्लाई कर दिया बद जो fraction है ना उनको खतम करने है तो इस 4 को अटाना है तो पूर इक्वेशन को अबने 4 से मल्टिप्लाई कर दिया तो हमारा पॉलिनोमियल क्या आ गया 4 X के र माइनस X माइनस 4 समझ में आए बैस सिरब हमें जो यह एक्वेशन है यह याद रखनी है और इसमें Thumb of zeros and product of zeros की value को टप करनी है हमारे पास quadratic पॉलिनोमियल की एक्वेशन आ जएगी कि लिए फर्स्ट पार्ट हमारा complete हो गया है I hope अच्ची सी समझ आ रहा होगा अब हम इसका next पार्ट करते पार्ट सेकिंड करते हैं सेकिंड पार्ट में भी हमें quadratic पॉलिनोमियल की इक्वेशन निकालनी है sum of zeros क्या दिया गया root 2 and product of zeros क्या दिया गया 1 by 3 अब जो हमारी एक्वेशन होती है polynomial Px is equal to x square minus sum of zeros into x plus product of zeros इसमें इनकी value put up करनी है तो Px is equal to x square minus sum of zeros कितना है root 2 के बाद के x plus product of zeros कितना है 1 by 3 clear हो गया अब हमने बताया कि आप निचे fraction में नहीं आना चाहिए तो पूरे equation को 3 से multiply कर दें 3 से multiply करेंगे तो यह 3x square इसको 3 से multiply करेंगे तो यह क्या आप जाएगा 3 into root 2x और इसको 3 से multiply करेंगे तो बाद तो अब मारा polynomial आ गया 3x square minus 3 root 2x plus 1 बैस हमें जो fraction में उससे पूर equation को multiply कर देना है clear हो गया अब हम इसका next part करते है पार्ट इसका second question का third part polynomial, quadratic polynomial निकालना है sum of zeros दिया गया है 0 and product of 0 दिया गया है तो इस situation में put करेंगे sum of zeros क्या है 0 और product of zeros क्या दिया गया है root 5 तो equation में put करेंगे तो px equal to x square minus sum of zeros कितना है 0 तो 0x क्या होता है 0 ही हो जाएगा और product of zeros क्या है root 5 तो equation क्या होगी x square यह पूरा 0 हो गया इस quarter देंगे plus root 5 यह हमारा polynomial हो गया जिसकी zeros तो दी गई है sum of zeros zero और product of zero के आदिया गया है root 5 clear बहुत ही easy है सारी question बिल्कुल same pattern में चल रहे है बैस ही equation यहाद होनी चाहिए next part करते हैं next time करते हैं इसका second question का fourth part sum of zeros कितना दिया गया है one और product of zero क्या दिया गया है one तो sum of zeros कितना दिया गया है one product of zeros क्या दिया गया है one अब हमें polynomial की जो standard equation नहीं है तो तुम्हें याद करनी ही पड़ेगी इतने value put कर देंगे x square minus sum of zero क्या है one into में x plus में product of zero क्या है x तो x square minus x into one क्या होगा है x plus one तो x square minus x plus one quadratic polynomial हो गया जिसकी sum of zeros one दिया गया है और product of zeros भी one दिया गया है क्यलिया next part करते हैं इसका second question का fifth part करते हैं polynomial निकालना है जिसकी sum of zeros minus one by four है product of zero one by four है equation होती है Px is equal to x square minus sum of zeros into x plus product of zeros अब sum of zeros क्या दिया गया है minus one by four और product of zeros क्या दिया गया है one by four क्लियर हो गया अब हम next में क्या करते हैं इसका value put up करेंगी x square sum of zeros क्या है minus one by four into में x plus product of zeros क्या है one by four सिर्फ यहां तक हमने value put करी है अब हमें आगे solve करना x square minus minus plus one by four x plus one by four दोनों में four है denominator में four से multiply कर देंगे तो four x square plus x plus one इसको four से multiply किया four x square इसको four से multiply किया तो four four cancel out x बच गया इसको four से multiply करेंगे तो बन आजे तो four x square plus x plus one क्या हो गया इसका quadratic coninomial जिसकी sum of zeros minus one by four and product of zeros one by four दी गई किलिए रोगे अब इसका next part करते है question number second का six part हमे quadratic polynomial निकालना है जिसकी sum of zeros four दिया गया है product of zero one दिया गया है polynomial की standard equation क्या होती है px is equal to x square minus sum of zeros into x plus product of zeros sum of zeros कितना दिया गया four और product of zeros कितना दिया गया one value put करनी है भी px is equal to x square sum of zeros क्या है four साथ में x plus product of zero क्या है one इसमें कुछ denominator में है नहीं fraction में नहीं है तो multiply भी नहीं करना पड़ेगा तो यह तो और इजी हो गया तो क्या है है हमारी equation x square minus four x plus one यह हमारा second question के one to six parts सारे complete हो गया है वो 2.2 exercise भी complete हो गया है इसी के साथ साथ हमारा second chapter complete हो गया है वीडियो अची लगे तो like, share और subscribe जरूर करना next video में हम next chapter स्टार्ट करेंगे तब तक के लिए यहां तक complete revision करना है साथ साथ revision करते हो यह चलना है अपने हाथों से practice करना है question का ज़्यादा से ज़्यादा तभी तो सारे question easily solve कर पाऊगी तो अगर board exam में अच्छा score करना है math में तो सारी video को complete देखना है skip नहीं करना और फिर एक video देखके उसकी self practice करके देखो फिर next video देखो उसकी self practice करके देखो ऐसी करोगे तो इसमें math में एक marks भी नहीं कटेगा तो इसको बहुत ही ध्यान से करना है बहुत important है ही अमारे लिए तो ध्यान से सोर करना है मिलते हैं next video में Thank you very much